हेलो दोस्तों, रेकपीडिया पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। रीजनिंग के इस फाउंडेशन बैच में हम लोग लास्ट क्लास रैंकिंग टेस्ट पढ़ रहे थे। आज हम लोग sitting arrangement, बैठक व्यवस्थीकरण स्टार्ट कर रहे हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। देखिए, बैंक में ही, बैंक के जो एग्जाम होते हैं उसमें यहाँ से बहुत ही अच्छे क्वेश्चन आते हैं। यदि आप बैंक की तैयारी नहीं करते हैं तो सिर्फ बहुत ही आसान क्वेश्चन आते हैं। चलिए बारी बारी से देखते हैं इसमें कैसे क्वेश्चन आते हैं, क्या-क्या बेसिक बातें हैं इसमें जो पहले से आपको जाननी चाहिए। चलिए बारी बारी से देखते हैं। देखिए, सबसे पहले तो sitting arrangement में कितने टाइप के क्वेश्चन आते हैं। देखिए, एक तो हो गया हमारा ये क्लोज टाइप, जिसमें बंद होता है, अर्थात आपको ऐसा क्वेश्चन दिया हुआ रहता है कि वृत्त के चारों ओर लोग बैठे हुए हैं, फिर उससे आपको सवाल पूछा जाता है। और दूसरा एक ओपन फॉर्म में क्वेश्चन रहेगा, अर्थात रो वाइज जो होता है लोग कि पांच लोग एक पंक्ति में कतार में खड़े हैं तो उसके आधार पर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, तो बंद में क्या-क्या हो सकता है? वृत्त हो सकता है, सर्कल हो सकता है, अर्थात वर्ग, स्क्वायर हो सकता है, ठीक है, हेक्सागोन, षटभुज हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। बंद इस तरह से इसमें बोलेगा हर एक कोने पर लोग बैठा देगा और उसके आधार पर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। दूसरा एक तल के आधार पर क्वेश्चन पूछा जाता है कि छः लोग बारी बारी से एक के ऊपर एक के ऊपर इस तरह से है, सबसे नीचे ये है, बीच में वो है, तो उसके आधार पर भी क्वेश्चन पूछा जाता है। उसके बाद पंक्ति वाले जो क्वेश्चन होते हैं वो एक पंक्ति पे भी आधारित क्वेश्चन पूछा जाता है और दो पंक्ति पे भी आधारित पूछा जाता है। एक पंक्ति का मतलब है कि बस एक ही लाइन होगा। दो पंक्ति जो होता है उसमें आमने सामने करके, जैसे मान लीजिए टेबल पे लोग खाना खाते हैं आमने सामने होकर के, तो उस तरह के आधार पे क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए अब क्लोज में क्या-क्या हमें समझना है। सबसे पहले तो क्लोज में देखिए, पहला जो है यहाँ पर केंद्र की तरफ मुंह करके जब भी लोग बैठते हैं तो इसी तरह बैठेंगे। एक वृत्त में लोग क्या करेंगे, केंद्र की तरफ मुंह करके बैठेंगे। तो हम लोग एरो जो होता है, एरो, एरो को हम लोग किस तरफ दिखाएंगे, केंद्र की तरफ दिखाएंगे, केंद्र की तरफ। ठीक है, जब केंद्र की विपरीत दिशा में लोग बैठते हैं तो हम लोग उसको इस तरह से दिखाते हैं, केंद्र के विपरीत दिशा में, अर्थात ठीक विपरीत, अपोजिट। और एक क्वेश्चन आएगा आपका मिश्रित, जिसमें कि दोनों होगा, कुछ लोग केंद्र की तरफ भी बैठेंगे, कुछ लोग केंद्र के बाहर भी बैठेंगे। जैसे ये बाहर है, ये अंदर है, ठीक है, तो कुछ लोग इसमें केंद्र की तरफ भी बैठेंगे और कुछ लोग इसमें केंद्र के बाहर भी बैठेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, थोड़ा बायां दायां का लॉजिक समझ लेते हैं। इतना तो आप लोग जानते ही होंगे, कोई भी एरो से हम लोग आदमी को दर्शाएंगे यहाँ पर। जैसे मान लीजिए ये एक आदमी है तो इसका बायां किधर होगा, इस तरफ होगा, ठीक है, और दायां किस तरफ होगा। आप खुद को भी अपने आप में एज्यूम करके सोच सकते हैं कि आपका बायां किधर होता है और दायां किधर होता है, ठीक है। और यदि कोई नीचे की तरफ देख रहा है इस तरफ से, तो इसका बायां दायां किधर होगा, बदल जाएगा, ठीक है। आप ही अगर मुड़ जाइएगा तो बायां दायां बदल जाता है, ठीक, वही लॉजिक है और कुछ है नहीं इसमें, ठीक है। तो इस तरफ दायां हो जाता है, इस तरफ बायां हो जाता है। जैसे मान लीजिए ये एक सर्कल है, इसमें लो-, यहाँ पर कोई है और एक आदमी यहाँ पर है, ठीक है, कोई यहाँ पर है, कोई यहाँ पर भी है। मान लीजिए यहाँ पर ए है, यहाँ पर बी है, यहाँ पर सी है, यहाँ पर डी है। तो ए के दाएं में कौन होगा, ये जो ए के कौन है, ये दाएं में बैठा हुआ है, ठीक है। और सी जो है ए के किधर बैठा हुआ है, सी जो है ए के बाएं में बैठा हुआ है, ठीक है। ए के दाएं में डी हो जाएगा, ए के बाएं में सी हो जाएगा। और बी देखिए, बी कहाँ हो जाएगा, बी का मुंह क्योंकि नीचे है तो ये हमसे ठीक अपोजिट हो जाएगा। अगर बी का मुंह कुछ इस तरह से रहता कि बी इस तरह से रहता यहाँ पे, तो फिर इसका दायां किधर होता, इस तरफ इसका दायां होता, इस तरफ इसका दायां होता और इस तरफ इसका बायां होता। क्योंकि ये अपोजिट है तो फिर इसका दायां बायां क्या होगा, ठीक बदल जाएगा, ठीक है। क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज से भी आप ध्यान में रख सकते हैं, जो हम लोग पहले से रखते आ रहे हैं, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज। देखिए उसमें हम लोग क्या करते थे, देखिए कोई भी क्लॉकवाइज का मतलब क्या होता है, कोई भी घड़ी, जैसे मान लीजिए जानते ही आप लोग, यहाँ बारह, यहाँ तीन, यहाँ छः, यहाँ नौ। अब कोई भी किस तरफ भी मुड़ा हुआ है, आपको कुछ नहीं दिमाग लगाना है। मान लीजिए कोई इधर मुड़ा हुआ है, ठीक है, क्लॉकवाइज किधर होगा इसका, हमें ये दिमाग लगाना है। तो आपको सिर्फ दिमाग में ये रखना है कि घड़ी जो घूमती है वो इस तरह घूमती है, इस तरह से। घड़ी किस तरह घूमती है, इस तरह घूमती है। तो आपको एज्यूम नहीं करना पड़ेगा अगर आप क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज से समझते हैं तो। एंटी क्लॉकवाइज में क्या होता है और क्लॉकवाइज क्या होता है, दायां मुड़ना। दायां मुड़ना का मतलब क्या होता है, क्लॉकवाइज। एंटी क्लॉकवाइज क्या होता है, बायां मुड़ना, ठीक है, बायां कहते हैं। अब जैसे इसमें एरो से आपको समझाते हैं। अब मान लीजिए यहाँ पर कोई एरो है, तो सीधी सी बात है अगर इसको मुड़ना है कहीं भी क्लॉकवाइज इसके, ठीक है, क्लॉकवाइज, तो इसका दायां किधर होगा, तो जाहिर सी बात है घड़ी कैसे घूमता है, इस तरह से। घड़ी इसके मुंह पर से किधर घूमेगा, इस तरह से इसका घड़ी भी घूमेगा, अर्थात ऐसे ऐसे ऐसे। तो इसका जो दायां होगा वो इस तरफ होगा। दायां किस तरफ होगा इसका, इस तरफ होगा, ठीक है। थोड़ी देर के लिए और मान लीजिए कि और एक एरो देते हैं, ठीक है, ऐसे है। अब इसका दायां किधर होगा, अब इसका दायां पूछे तो इसका भी जो दायां होगा वो किधर होगा, देखिए घड़ी की दिशा में इधर जाएगा घड़ी, तो इसका दायां इसी तरफ होगा। ऐसे भी आप सोच सकते हैं। और एंटी क्लॉकवाइज क्या होता है, बायां घड़ी की विपरीत दिशा में, तो इसका बायां किधर हो जाएगा, इधर हो जाएगा बायां। या तो आप खुद को एज्यूम कर लीजिए वहां पर कि आप वहां पर खड़े हैं और आपका बायां दायां किधर होगा, ठीक है। या तो आप क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज से भी ध्यान में रख सकते हैं। दोनों तरीका है, आपको जो अच्छा लगे, जिसमें आप ज़्यादा कंफर्टेबल रहिए, जिसमें आप जल्दी समझ सकते हैं उसमें कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब यहाँ पर एक फिगर में पहले समझते हैं। देखिए यहाँ पर A B C D E F G H लिखा हुआ है। इसमें हम लोग कुछ क्वेश्चंस के आंसर देंगे और समझेंगे। जैसे यहाँ पर आप ए का मुंह देखिएगा तो ए जो है, ए सबसे पहले केंद्र की तरफ मुड़ा हुआ है, बी केंद्र के विपरीत दिशा में मुड़ा हुआ है, सी केंद्र की तरफ है लेकिन डी जो है केंद्र के फिर विपरीत दिशा में है, ई जो है हमारा केंद्र की तरफ है, एफ हमारा केंद्र के विपरीत है, जी हमारा केंद्र के विपरीत है, एच हमारा फिर केंद्र की तरफ है। समझ गए? तो इसमें मिक्स है, तो हम लोग इसमें सिर्फ बायां दायां समझने के लिए एक क्वेश्चन को कर रहे हैं प्रैक्टिस के लिए। तो इसमें बताया बताया जाए, देखिए अगर आप ये बना लेते हैं ना, sitting arrangement का मतलब ही होता है अगर आपने बैठा लिया तो क्वेश्चन तो फिर आप बना ही लोगे। सिर्फ इसमें मतलब होता है सिटिंग बैठा लेना सबको। ए का पड़ोसी कौन होगा, ठीक है। अब इसमें लॉजिक आपको समझाते हैं सबका मतलब क्या होता है। तो ए का पड़ोसी का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो ए का पड़ोसी का मतलब होता है ए के बगल में कौन है, ए के बगल में कौन है, ठीक है। पड़ोसी या ठीक बगल वही होता है। ए के ठीक बगल में कौन कौन है, तो आप यहाँ पे देखिए बी भी है और एच भी है। तो ए का पड़ोसी कौन हो जाएगा, बी हो जाएगा और एच हो जाएगा। ये दोनों ही ए के पड़ोसी हो जाएंगे। क्वेश्चन अगर कभी ऐसे पूछे, आप फिगर बना लिए, मान लीजिए sitting arrangement कर लिए, और क्वेश्चन ऐसा आता है कि ए के ठीक बगल में कौन है, तो ए के ठीक बगल में कौन है, बी और एच है। आगे बढ़ते हैं, ठीक बायां, ठीक है। पहला क्या था, पड़ोसी या ठीक बगल, ये समझ लिए हम लोग किसको कहते हैं, जो ठीक बगल में हो। उसके बाद बायां दायां कुछ नहीं होता है, ठीक बगल मतलब ठीक बगल में। अब मेरे कोई इस तरफ रहे या इस तरफ रहे, इससे कोई मतलब नहीं है, बगल मतलब बगल होता है, दोनों में से किधर भी रहे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक बायां या तुरंत बाएं का मतलब क्या होता है, ए के तुरंत बाएं, तो ए के तुरंत बाएं कौन है, सबसे पहले तो बाएं समझिए, बायां किस तरफ होगा इसका, तो बायां इसका इस तरफ होगा, ठीक है। बायां इसका किधर होगा, तो बायां इसका इस तरफ होगा। अब ए के तुरंत बाएं का मतलब क्या है, जो इससे सटा हुआ बायां हो, या ठीक बायां का मतलब क्या होता है, जो इससे सटा हुआ बायां है वही हमारा आंसर होगा। तो ए का ठीक बायां कौन है, बी है, तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा बी, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा, बी। इसी तरह ठीक हम लोग समझते हैं, ठीक दायां तुरंत दाएं कौन होगा, तो ए के तुरंत दाएँ, ए के तुरंत दाएँ, तो ए के दायां किधर हो जाएगा? मुंह ऊपर की तरफ है, केंद्र की तरफ देख रहा है, तो इधर दायां इसका इधर हो जाएगा। तो दाएं में कौन है? ठीक दाएं, दाएं में कौन है? एच हो जाएगा, ठीक दाएं में। अगर सिर्फ दायां बोलता कि ए के दाएं को दूसरा, तो फिर संख्या के हिसाब से बोलेगा कि ए का पहला बायां, ए का दूसरा बायां। जैसे कि यहाँ पर देखिए ए का पहला बायां कौन है? एच है, माफ कीजिएगा बायां नहीं दायां। ए का पहला दायां कौन है? एच है। ए का दूसरा दायां कौन है? जी है। फिर ए का तीसरा दायां कौन है? एफ है। ठीक है, तो जब भी आपको सिर्फ दायां बोलेगा तो वो संख्या लिख करके बताएगा, वहां पे वहां पे संख्या क्या होगा आपको लिख करके बताएगा क्वेश्चन में कि ए के तीसरे दाएं पे डी है या ए के चौथे बाएं पे बी है, तो वो चौथा तीसरा दूसरा ये इस्तेमाल करेगा। अगर ये बोला जाए कि ए के ठीक दाएं या ए के ठीक बाएं या ए के तुरंत दाएं, ठीक है, तो इसका मतलब होता है कि वो सटा हुआ बात कर रहा है कि जो इससे सटा हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आमने सामने, आमने सामने का मतलब क्या होता है? आमने सामने का मतलब होता है सम्मुख, ठीक है, जो एक दूसरे की तरफ है। और अपोजिट का मतलब होता है विपरीत। अब आमने सामने कौन है यहाँ पे? आमने सामने देख लीजिए, आमने सामने ए और ई है, ए और ई है, और कोई है? आपको लग रहा होगा सी और जी भी है, तो गलत हो जाएगा, सी और जी नहीं है। आमने सामने का मतलब क्या होता है और विपरीत का मतलब क्या होता है, बहुत ही दोनों में एकदम बेसिक डिफरेंस है। देखिए आमने सामने का मतलब होता है जैसे अभी आप हम मुझे देख रहे हैं, मैं आपको देख रहा हूं, अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को देख रहे हैं, तो ये होता है आमने सामने। अब अगर हम पीठ घुमा के पीछे देखें मैप की तरफ, अगर हम इस तरफ देखने लगेंगे तो हम लोग आमने सामने नहीं होंगे, ठीक है, हम लोग आमने सामने दोनों एक ही दिशा में तब देखेंगे। आमने सामने का मतलब ही होता है एक दूसरे के अपोजिट सामने की ओर देखना। तो यहाँ पर बाकी कोई भी जो है वो आमने सामने नहीं देख रहा है। जैसे कि आप ए और ई को देखिए, बस यही जो है एक साथ आमने सामने देख रहा है। यहाँ देखिए ये दोनों एक, ये दोनों भाई साहब जो है एक दूसरे को आमने सामने देख रहे हैं, बाकी कोई भी यहाँ पर आमने सामने नहीं देख रहा है। सी और जी जो है नहीं देख रहे हैं आमने सामने, विपरीत है, एक दूसरे के विपरीत है। सर्कल में वृत्त में क्या है, एक दूसरे के विपरीत है, लेकिन आमने सामने सम्मुख नहीं है, अर्थात एक दूसरे के मुख की ओर देख करके बात नहीं कर रहे हैं। सम्मुख का मतलब होता है एक दूसरे के सामने मुख से मुख बात करना, ठीक है। उसके बाद क्या है, डी और एच भी नहीं है, बी और एफ भी नहीं है, ठीक है, सी और जी भी नहीं है। तो यहाँ पर कौन है, सिर्फ और सिर्फ ए और ई ही ऐसा जोड़ा है यहाँ पर जो एक दूसरे से आमने सामने होकर के बात कर रहा है। इसके बाद आता है अपोजिट का, विपरीत का। तो विपरीत में हमारे सभी हो जाएंगे, डायरेक्शन से कोई मतलब नहीं कौन किधर देख रहा है। सबसे पहले ए और ई हो जाएगा, ए ई सबसे पहला हो जाएगा हमारा। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, एफ बी हो जाएगा, ठीक है। एफ बी के बाद जी सी हो जाएगा, जी सी के बाद क्या हो जाएगा, एच और डी हो जाएगा, ठीक है। एच डी के बाद सब हो गया, बाकी अब फिर से रिपीट हो जाएगा, फिर ए ई आ जाएगा, फिर बी एफ हो जाएगा, सी जी हो जाएगा, डी एच हो जाएगा, फिर रिपीट हो जाएगा। तो ये चारों ही क्या हो जाएंगे, यहाँ पे जोड़े क्या हो जाएंगे, एक दूसरे के आमने सामने नहीं होंगे बल्कि विपरीत होंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अब क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन को शुरुआत कैसे करना है हमें, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसमें यही रहता है, ठीक है, कि आखिर हम लोग इसको शुरुआत कैसे करेंगे। देखिए A B C D E F केंद्र की ओर मुख करके एक वृत्त में बैठे हैं। एफ ए के दूसरे बाएं ओर है, बी ए के दूसरे दाईं ओर है, ए डी का बायां पड़ोसी है, सी एफ और बी के बीच बैठा है। ए का बायां पड़ोसी ई है और एफ का पड़ोसी कौन है। देखिए जब भी इस तरह क्वेश्चन रहेगा आपको कुछ नहीं करना है, सर्कल के बाद चारों ओर बोला है तो बस एक सर्कल बना लेना है और इसके बाद जितना लोग है उतने लोग का आपको एरो बैठा देना है। A B C D E F छः लोग हैं तो बस छः लोग आमने सामने करके बैठे हुए हैं, सभी किस, किस ओर देख रहे हैं, केंद्र की ओर, ठीक है। तीन यहाँ, चार यहाँ, पांचवा यहाँ, छठा यहाँ, इस तरह से हमने बैठा दिया। अब देखिए इसमें पहला स्टार्ट जो करना होता है वो आप कहीं से स्टार्ट कर सकते हैं, बस वो डेटा हमारा कंफर्म होना चाहिए। कंफर्म का मतलब क्या है यहाँ पे थोड़ा सा समझते हैं। देखिए मान लीजिए ऐसे ए बी सी डी करके चार लोग बैठे हुए हैं, ठीक है, ए बी सी डी करके यहाँ पे चार लोग बैठे हुए हैं, ये सबका मुंह केंद्र की तरफ है। मान लीजिए इस तरह से आपका कोई डेटा आया ए बी सी डी, ठीक है। हो सकता है कि किसी ने सी को नीचे रख के बनाया होगा, कोई बहुत बड़ा बात नहीं है, हो सकता है उसका मन है, ठीक है, मतलब अर्थात वो किसी और लाइन के थ्रू बनाया होगा, तो ऐसा भी हो सकता है। तो ऐसा नहीं है कि ऐसा नहीं होगा, लेकिन दोनों फिगर में कोई अंतर नहीं होगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए अगर सी यहाँ पे होगा, ठीक है, अब सी के दाएं तरफ, तो सी के दायां कौन है, सी के दायां डी है, ठीक है, सी के दायां कौन है, सी के दायां डी है, तो यहाँ पे सी के दायां डी हो जाएगा, यहाँ पर ए हो जाएगा और फिर यहाँ पर बी हो जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों फिगर में कोई अंतर नहीं है, इन दोनों ही फिगर में कोई अंतर नहीं है, ठीक है। अगर आप इसको घुमा के देख लीजिए इस तरह से करके, ऐसे ऐसे घड़ी की दिशा में घुमाते हैं, पहले ए आ रहा है, फिर बी आ रहा है, फिर सी आ रहा है, फिर डी आ रहा है। यहाँ पे भी ए से स्टार्ट करते हैं घड़ी की दिशा में, यहाँ भी क्या है ए बी सी डी, तो ये दोनों का मतलब एक ही होता है, दोनों में कुछ भी चेंज नहीं होता है, पहला बात। और डेटा कंफर्म का मतलब क्या है वो समझ लीजिए। जैसे मान लीजिए कोई भी क्वेश्चन कोई भी सर्कल है, जैसे बोला कि कुछ भी इतना सारे यहाँ पे लोग बैठे हुए हैं, ए और बी एक साथ बैठे हुए हैं। अब ए और बी एक साथ तो समझ के बैठे हुए हैं, लेकिन ऐसा क्या ज़रूरी है कि ए यहाँ हो बी यहाँ हो। हो सकता है ए तो यहाँ है, हो सकता है बी यहाँ पे ना हो करके यहाँ बैठा हो, तब भी तो बी साथ में बैठा हुआ है। तो हम लोग ऐसा डेटा को उठाते हैं जो कंफर्म हो। अगर यहाँ पर ये बोलता है ए के ठीक दाएं बी बैठा है, ए के ठीक बाएं बी बैठा है, तो वो डेटा हमारा कंफर्म डेटा होता है, वो चेंज नहीं हो सकता है, ठीक है। तो हम लोग उसी डेटा के साथ क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं। चलिए देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या क्या बोल रहा है, शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहला लाइन है एफ ए के दाएं और दूसरे, एफ ए के दूसरे बाएं ओर है, ए के, ठीक है। तो ए से हम लोग स्टार्ट करते हैं, ए को यहाँ कर लिए। अब ए के दूसरे बाएं, तो ए का बायां किधर होगा, इस तरफ होगा ए का बायां, तो एक दो, यहाँ पे कौन हो जाएगा, एफ हो जाएगा, तो यहाँ पर एफ कर दिए। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, बी ए के दूसरे दाईं ओर है, ए के दूसरे दाईं ओर कौन है, बी है, तो ए के दूसरे दाईं ओर यहाँ एक, यहाँ दो, यहाँ पर कौन हो जाएगा, यहाँ पर हमारा बी हो जाएगा, ठीक है। आप शुरुआत कहीं से भी कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है, ठीक है। लेकिन हमेशा याद रखिएगा, कभी भी जब आप पहला कुछ लेते हैं तो ए को हमेशा यहीं लीजिए। इस ओर लेने से फ़ायदा क्या होता है हमें कि इसका दायां बायां जो होता है, कभी भी जो कोई एरो अगर सामने की तरफ है, इसका दायां बायां ठीक वही होता है जो हमारा आपका दायां बायां है, तो हमें समझने में ज़्यादा आसानी होता है, ठीक है। डेटा शुरू करने में हमें ज़्यादा सहूलियत होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद क्या है, ए डी का बायां पड़ोसी है। देखिए डी का बायां पड़ोसी है, तो डी यहाँ होगा तभी इसका बायां इस तरफ होगा, ठीक है। डी यहाँ होगा तभी इसका बायां इस तरफ होगा, तो ए डी का बायां पड़ोसी है, ठीक है। तो ये भी हो गया। आगे देखते हैं आगे और क्या है। सी एफ और बी के बीच में बैठा है। देखिए सी जो है भाई साहब ये कहाँ बैठे हुए हैं, एफ और बी के बीच में, तो एफ के यहाँ बी यहाँ, इसके बीच में कहाँ हो जाएगा, यहाँ पर सी हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ए का बायां पड़ोसी ई है। अब देखिए ए का बायां पड़ोसी ई है, ये बताने की जरूरत क्वेश्चन में था भी नहीं, क्योंकि ई ही बचा हुआ है, तो ई कहीं आसमान में तो बैठा नहीं होगा, वृत्त पे ही बैठा है, तो ई तो यहीं पे होना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एफ का पड़ोसी कौन है, ये क्वेश्चन में पूछ रहा है, तो एफ का पड़ोसी देख सकते हैं यहाँ पे कौन कौन है, ई और सी है, तो सी नंबर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। यूपी पुलिस दरोगा एसआई 2014 का क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इस तरह क्वेश्चन में इस तरह से हम लोग शुरुआत करते हैं, बस बायां दायां कॉन्सेप्ट समझते रहना है, डेटा को सही से इंप्लीमेंट करना है, क्वेश्चन बहुत ही आसानी से बन जाते हैं, ठीक है। और एसएससी वगैरह में तो बहुत आसान क्वेश्चन आते हैं। बैंक के को अगर आप तैयारी बैंक की तैयारी नहीं करते हैं तो फिर आपको बहुत ही आसान क्वेश्चन देखने को मिलेगा sitting arrangement से। देखिए छः मित्र है फिर से, तो तुरंत एक सर्कल ड्रॉ कर लेते हैं।
इसके बाद क्या है, सब के सब क्या है, केंद्र की ओर मुख करके हैं, तो सबको केंद्र की ओर मुख करा देते हैं पिछले बार के क्वेश्चन की तरह। देखिए हम लोग इसमें सारे टाइप के क्वेश्चन लेंगे, धीरे से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। जितना भी टफ क्वेश्चन है सारा क्वेश्चन वो भी करेंगे, ठीक है। फिलहाल आपको शुरुआत कर रहे हैं इजी क्वेश्चन से, ताकि आप तुरंत बर्डन ना हो आपके दिमाग पे। बाकी हम लोग नेक्स्ट क्लास में जब इसके बाद जब क्लास करेंगे तो उसमें हम लोग थोड़ा सा ढंग के क्वेश्चन लेंगे जो दस दस लाइन के क्वेश्चन होते हैं। आज भी कुछ क्वेश्चन रहेगा, उसमें विपरीत सारा मिक्स टाइप का क्वेश्चन होगा। चलिए उसको बाद में देखेंगे, फिलहाल अभी इस क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए एफ ए के ठीक बाएं बैठा है, किसके बाएं बैठा है, ए के बाएं। तो ए के बाएं एफ बैठा है। ठीक बाएं का मतलब क्या होता है, पहले ही बता दिए, जो ठीक बगल वाला बायां होगा। तो एफ जो है ए के ठीक बाएं बैठा है, बाएं बैठा दिए। बी ई के सामने बैठा है, ठीक है। बी और ई जो है एक साथ बैठा है, कहाँ पे अभी नहीं पता है। क्या नहीं पता है, हम कहते हैं पता है हमको। देख क्या बी यहाँ पर हो सकता है, बी आई, आप बोलिएगा नहीं हो सकता है। क्यों नहीं हो सकता है, क्योंकि अगर यहाँ बी हो जाएगा तो यहाँ इसके सामने ए होना, यहाँ पर ए है, यहाँ पर ई नहीं हो सकता है। एफ के सामने भी नहीं हो सकता है क्योंकि बी और ई दो लोग होने चाहिए, दो जगह एक ही जगह पे खाली है, या तो यहाँ, या तो यहाँ, या तो यहाँ। तो बी या तो वहाँ होगा या तो यहाँ होगा, ठीक है। ये बी डैश, यहाँ अगर ई होगा तो यहाँ पर होगा हमारा बी डैश, बी डैश दोनों जगह हो गया, यहाँ पे हो जाएगा ई डैश, ठीक है। या तो दोनों, या तो ई यहाँ होगा तो बी यहाँ होगा, और बी यहाँ होगा तो ई यहाँ होगा, ठीक है। डैश वाला एक साथ होगा या फिर तो बिना डैश वाला, ठीक है। पहचान के लिए दे दिए। आगे बढ़ते हैं। ए डी एक दूसरे के सामने बैठे हुए हैं, ठीक है। ए डी यहाँ एक दूसरे के सामने बैठे हुए हैं। एफ के सामने कौन बैठा हुआ है, बच कौन गया पहले उसको देख लेते हैं। ए ए है, बी भी हो गया, सी नहीं है तो यहाँ पे सी हो जाएगा, ठीक है। डी हो गया, ई एफ हो गया, सारा हो गया। एफ के सामने कौन बैठा हुआ है, देखिए एफ के सामने तो सी बैठा हुआ है, ठीक है। बहुत ही आसान है, एफ के सामने सी बैठा हुआ है। इस डेटा का हमें काम ही नहीं पड़ा क्यों, क्योंकि ये डेटा हमें पता भी नहीं है। अगर इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ जाता तो ऑप्शन यहाँ पर एक ऑप्शन ये भी होता कि पत, ज्ञात नहीं कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ पे क्या होता ऑप्शन में, ज्ञात नहीं कर सकते हैं, डेटा इनसफिशियंट एक ऑप्शन में होता। ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए तीसरा क्वेश्चन है, छह मित्र वृत्ताकार रूप में केंद्र की ओर मुख करके बैठे हुए हैं। रूना, चारू और परी महिलाएं हैं, ठीक है। वरुण, मनु और प्रकाश पुरुष हैं, ठीक है। मनु, वरुण और प्रकाश के मध्य बैठा है, मध्य मतलब बीच में बैठा है। चारू, परी और रूना के मध्य बैठी है। वरुण और परी एक दूसरे के सामने बैठे हैं। रूना की दाईं ओर पुरुष बैठा है, ठीक है। प्रकाश के एकदम दाईं ओर कौन बैठा है, ठीक है। एसएससी सीपीओ 2016। देखिए सीपीओ क्वेश्चन है, थोड़ा ढंग का क्वेश्चन होगा, ये तो आप वैसे भी समझ रहे होंगे। चलिए सबसे पहले एक सर्कल ड्रॉ करते हैं।
कितने लोग हैं टोटल? छः लोग हैं, तो छः कर देते हैं फिर से उसी तरह। अब यहाँ पे क्या आपको एक भी कंफर्म डेटा मिला जिस डेटा पे आप आगे बढ़ पाएँ, जिसके ठीक बाएं दाएं बोला हो? यहाँ पर एक भी ऐसा डेटा नहीं है। बीच में बोला है तो बीच का कोई गारंटी नहीं होता है। क्यों नहीं हो सकता है? मान लीजिए बी जो है ए और सी के बीच में है, क्या गारंटी है कि सी उधर ही होगा? हो सकता है ऐसे हो, तब भी तो बी बीच में है, ठीक है। तो इस डेटा का कोई फिक्स नहीं होता है, ये गलत भी हो सकता है, सही भी हो सकता है। तब हमें मान करके चलना पड़ता है, दोनों सिनारियों को लेके चलना होगा। इसको भी एक फिगर में बनाना होगा, इसको भी एक फिगर में बनाना होगा, तब हमारा आंसर आएगा, ठीक है, नहीं तो हमारा आंसर नहीं आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ हो गया। चलिए तो इसमें देखिए एक डेटा जो कंफर्म डेटा है यहाँ पे हमारा, वरुण और परी एक दूसरे के सामने बैठे हैं। वरुण और परी जो है एक दूसरे के सामने बैठे हैं, ये एक डेटा हमारा कंफर्म है, ठीक है। वरुण और परी क्या है, एक दूसरे के सामने है, तो इसको हम लोग कर दिए वरुण और परी को एक दूसरे के सामने। इसके अलावा हमें कुछ भी नहीं पता है इसमें, ठीक है, कि कौन कहाँ बैठेगा, क्योंकि सारे क्वेश्चन में क्या बोला गया है, वरुण मनु और प्रकाश के बीच में बैठा हुआ है। तो हमें क्या करना होगा ऐसे क्वेश्चन के लिए, एक सर्कल और ड्रॉ करना होगा, ठीक है, एक सर्कल और ड्रॉ करना होगा। अब इसमें भी यहाँ पर वरुण और परी को बैठा दीजिए, ये आपको करना ही होगा, वरना इसके अलावा आप, आप अगर चाहिए कि एक ही फिगर में बनाएं तो बहुत परेशानी होगी। आप हमेशा दो फिगर बनाइए, ठीक है। जब भी आपको डेटा कंफर्म कुछ ज़्यादा ना दिया हो, आप हमेशा दो फिगर को लेकर के चलिए ताकि आपको बनाने में सहूलियत हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब क्वेश्चन में क्या क्या है। मनु जो है वरुण और प्रकाश के बीच में बैठा है, मनु जो है वरुण और प्रकाश के बीच में बैठा है, ठीक है। तो वरुण और प्रकाश के बीच में, तो हम कहते हैं कि ठीक है वरुण और प्रकाश के बीच में बैठा है, तो वरुण और प्रकाश के बीच में मनु कहाँ बैठ सकता है? तो हम कहेंगे यहाँ पे मनु बैठ सकता है और यहाँ पे प्रकाश बैठ जाएगा, तो ये पक्का है कि ये मनु जो है वरुण और प्रकाश के बीच में बैठ जाएगा। हम फिर कहेंगे क्या इस तरफ नहीं हो सकता था, इस तरफ भी तो हो सकता था, ठीक है। तो उस केस में क्या होगा, तो उस केस में यहाँ पर मनु होगा और यहाँ पर प्रकाश होगा, ठीक है। बीच में एक लाइन खींच देते हैं ताकि दोनों दो तरफ अलग लगे, ठीक है। ये अलग फिगर है, ये अलग फिगर है। अब आगे बढ़ते हैं। तो जब भी हमें डाउट हो कि एक व्यक्ति दो तीन जगह हो सकता है, तो वहाँ पे हमें क्या होगा, दो फिगर को लेकर के आगे चलना होगा। जैसे यहाँ पर ये वाला भी सही हो सकता है मनु और ये वाला भी मनु सही हो सकता है, लेकिन दोनों में से कोई एक ही होगा, आगे चल के एक कैंसिल हो जाएगा खुद ब खुद। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए और क्या है, चारू जो है, चारू परी और रूना के मध्य बैठी है। चारू जो है परी और रूना के मध्य बैठी है। देखिए अगर यहाँ पर परी है तो इस फिगर के हिसाब से रूना यहीं पे होगी, ठीक है। इस फिगर के हिसाब से रूना जो है यहीं पर होगी, ठीक है। और चारू जो है कहाँ बैठी हुई है? रूना और परी के बीच में, रूना और परी के बीच में। इधर भी बैठा देते हैं, रूना और परी के बीच में। यहाँ पे रूना हो जाएगा, यहाँ पे चारू हो जाएगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। वरुण और परी एक दूसरे के सामने, ये तो पहले ही ले लिए थे, ये डेटा, ये लाइन तो पहले ही ले लिए थे, सबसे स्टार्ट ही यहीं से किए थे। इसके बाद क्या है, रूना की दाईं ओर पुरुष बैठा है। रूना जो है उसके दाईं ओर पुरुष बैठा है। दोनों फिगर में चेक करते हैं क्या रूना के दाईं ओर पुरुष है। देखिए यहाँ पर रूना है, अगर इस रूना को यहाँ देखिएगा तो इसके दाईं ओर कौन बैठा हुआ है, इसके दाईं ओर चारू बैठी हुई है। तो ये भाई साहब तो सरासर गलत हो गया, क्योंकि क्वेश्चन में बोल रहा है रूना के दाएं ओर पुरुष बैठा हुआ है, तो ये फिगर हमारा गलत हो गया। और यहाँ पर देखिएगा रूना के दाईं ओर वरुण जो कि एक पुरुष है बैठा हुआ है, तो ये क्वेश्चन, ये वाला फिगर सही हो गया। अब क्या पूछ रहा है, प्रकाश के एकदम दाईं ओर कौन बैठा हुआ है, तो प्रकाश के एकदम दाईं ओर परी बैठी हुई है। ए नंबर हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो कभी-कभी आपको संभावनाओं पे भी सवाल बनाने पड़ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। A B C D E F G H, ठीक है। चलिए केंद्र की ओर मुख करके बैठे हुए हैं। ई और जी हमेशा एक दूसरे के निकट बैठते हैं। डी सी के दाएं तीसरे स्थान पर बैठता है। एफ एच के बाएं दूसरे स्थान पर बैठता है। सी कभी भी ए के अगले स्थान पर नहीं बैठता है, जबकि डी कभी भी जी के अगले स्थान पर नहीं बैठता है। एच डी और सी का पड़ोसी नहीं है। क्वेश्चन पूछ रहा है डी के तुरंत दाएं कौन बैठा हुआ है, ठीक है। चलिए सर्कल ड्रॉ करते हैं। चलिए क्वेश्चन में जितना लोग बोल रहा है उतना लोग बैठा देते हैं। <clears throat> सभी का सभी क्या है, केंद्र की ओर मुख करके है। अभी जितना क्वेश्चन हम लोग कर रहे हैं ये सभी केंद्र की ओर मुख करके हैं। इसके बाद जो हम लोग क्वेश्चन लेंगे वो केंद्र के विपरीत भी होगा और मिक्स भी होगा, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट हम लोग क्या यहाँ से कर सकते हैं, ई और जी हमेशा एक दूसरे के निकट बैठते हैं? नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हमें पता नहीं है कि जी बाएं तरफ होगा या ई बाएं तरफ होगा। मान लेते हैं ई यहाँ पर है, क्या गारंटी है कि जी यहाँ होगा, जी इधर भी तो हो सकता है। तो हम लोग के पास डेटा ये फिक्स नहीं है, और जब डेटा फिक्स नहीं रहता है तो हम लोग उस लाइन को छोड़ देते हैं। बस यहाँ ऊपर में लिख लेते हैं कि ई और जी जो बैठेंगे ये दोनों एक साथ हैं, दूल्हा दुल्हन है। आगे बढ़ते हैं। डी सी के दाएं तीसरे स्थान पर बैठता है, डी सी के दाएं, तो सी को ले लेते हैं यहाँ पे। अब सी का दायां किधर हो जाएगा, एक दो तीन यहाँ पर, तो यहाँ पर हम लोग डी को बैठा देते हैं, ठीक है। इसके बाद देखते हैं क्या है, फिर बोला एफ एच के बाएं दूसरे स्थान पर है। देखिए एफ जो है एच के बाएं दूसरे स्थान पर है, ना हमें अभी एफ का पता है ना एच का पता है कि वो कहाँ पर है। पहला लाइन तो हम अपने मन से ले सकते हैं, लेकिन इसके बाद हम अपने मन से कुछ भी नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी हमें पता नहीं है कि एच कहाँ होगा, ठीक है। तो अभी इस लाइन को हम लोग छोड़ देते हैं, ये वाला लाइन, इस लाइन को हम लोग बाद में करेंगे। आगे बढ़ते हैं। सी कभी भी ए के अगले स्थान पर नहीं बैठता है, अर्थात ए और सी कभी भी पड़ोसी नहीं हो सकता। अगले स्थान का मतलब क्या है? पड़ोसी, ये कभी भी अगले स्थान पर नहीं बैठ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग कर लेते हैं। तो यहाँ पर बताइए ए होगा क्या? नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर ए हो जाएगा तो ए और सी पड़ोसी हो जाएगा। यहाँ पर ए होगा क्या? इस वाले स्थान पे, यहाँ भी ए नहीं हो सकता है, तो ए इन दो जगह पर नहीं बैठेगा, नहीं तो वो पड़ोसी हो जाएगा। और क्वेश्चन में बोल रहा है वो पड़ोसी नहीं है, अगले स्थान पर नहीं बैठता है। नेक्स्ट क्या है? डी कभी भी जी के अगले स्थान पर नहीं बैठता। अगर जी के अगले स्थान पर नहीं बैठता है तो इस जगह पर जी नहीं हो सकता है और इस जगह पर भी जी नहीं हो सकता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एच डी और सी का पड़ोसी नहीं है। एच जो है डी और सी का पड़ोसी नहीं है। अब देखिए एच भाई साहब जो है यहाँ पर, ये सी के पड़ोसी भी नहीं है, तो यहाँ भी नहीं हो पाएंगे और यहाँ भी नहीं हो पाएंगे। डी का पड़ोसी वाला स्थान ये वाला जगह है, यहाँ पे भी एच नहीं हो पाएगा और यहाँ पर भी एच नहीं हो पाएगा। अब एच के लिए कौन सा जगह बचा? तो आप कहिएगा एच के लिए जो जगह बचा ये दो जगह बचा, एक तो एच यहाँ हो सकता है या तो एच यहाँ हो सकता है, ठीक है। या तो एच यहाँ हो सकता है या तो एच यहाँ हो सकता है, ठीक है। दोनों को भी मान के चलते हैं कि दोनों में हो सकता है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। देखिए अब एक लाइन जो हम लोग छोड़े हुए थे वो कौन सा लाइन था? एफ एच के बाएं, एफ जो है एच के बाएं दूसरे स्थान पर। अब एच का बायां किधर होगा? देखिए ऐसे एरो है तो एच का बायां इस तरफ होगा, इधर क्या हो जाएगा हमारा बायां हो जाएगा, ठीक है। तो इस एच के बाएं देखेंगे दूसरा स्थान पे कहाँ होगा, तो एक दो, यहाँ पर हम लोग एफ को बैठा सकते हैं, अभी के लिए बैठा भी देते हैं। लेकिन इस एच से अगर आप देखिएगा, इस वाले एच से, तो इसके बाएं दूसरे हम लोग यहाँ पर नहीं बैठा सकते हैं क्योंकि यहाँ पर डी आ जाएगा, यहाँ पर डी आ जाएगा। तो इसका मतलब है कि ये वाला एच जो है, ये वाला एच गलत है, ठीक है। अब इसको मिटा लेते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अब, और क्या-क्या बोल रहा है क्वेश्चन में। देखिए तो एच यहाँ कंफर्म हो गया, एफ यहाँ हो गया, और देख लेते हैं और क्या-क्या है। चलिए एच यहाँ हो गया तो जी कहाँ कहाँ हो सकता है? देखिए जी यहाँ नहीं हो सकता, जी इस जगह पे नहीं हो सकता है, जी इस जगह पे और कहाँ नहीं हो सकता, जी यहाँ भी नहीं हो सकता। तो जी या तो यहाँ होगा पहला, या तो जी यहाँ होगा, या तो जी यहाँ होगा, ठीक है।
तीनों जगह पे जी हो सकता है। आगे बढ़ते हैं, तो एक बार आप क्वेश्चन को वन बाय वन सारा कर लेते हैं, क्या क्या छूटा हुआ है। तो एक लाइन हम लोग का और छूटा हुआ था, वो क्या था छूटा हुआ, ई और जी जो था वो हमेशा एक दूसरे के निकट बैठते हैं, जो कि यहाँ ऊपर में लिखे भी थे, ठीक है। तो ई और जी जब एक साथ बैठेंगे, ई और जी क्या बैठेंगे, एक साथ बैठेंगे, तो इसका मतलब है कि ई और जी को एक साथ बैठाने के लिए तो कोई ऐसा जगह होना चाहिए जहाँ पे दो ठो जगह खाली हो एक साथ। तो क्या अगर यहाँ पर ई बैठा देंगे तो यहाँ पर कोई जी है बगल में बैठा पाएंगे जी को? नहीं बैठा सकते हैं। तो दो जगह कहाँ पर एक साथ खाली है, तो आप देखिएगा ई और जी यहाँ पर एक साथ खाली हो बैठ सकते हैं। अब किस तरफ ई को बैठाएं और किस तरफ जी को बैठाएं, तो हम लोग इसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पर आपको ध्यान देना होगा कि यहाँ पर जो है जी नहीं बैठ सकता है, तो कंफर्म है कि यहाँ पर तब ई ही बैठेगा, और अगर ई यहाँ बैठेगा तो कंफर्म है कि जी यहाँ बैठेगा, ठीक है। अब देख लीजिए क्या क्या हो गया। चलिए और देख लेते हैं क्या क्या हो गया। तो ए कहाँ कहाँ बैठ सकता है, अब ए देखिए, ए यहाँ नहीं बैठ सकता है, यहाँ तो जी हो गया। ए यहाँ नहीं बैठ सकता है तो ए के लिए एक ही जगह बचा, तो ए सिर्फ यहाँ बैठ सकता है और कहीं ए के लिए जगह नहीं बचा। अब बी बचा हुआ है तो बी कहाँ बचेगा, कहाँ बैठेगा, तो जहाँ जाहिर सी बात है जहाँ पर जगह खाली है वहीं पर बैठेगा, तो बी यहाँ पर हो जाएगा। तो A B C D E F G H, ठीक है, ये सारे हो गए। तो आप क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, फिगर बन जाने के बाद क्वेश्चन बहुत आसान हो जाता है, क्वेश्चन में फिर कुछ बचता ही नहीं है। डी के तुरंत दाएं कौन बैठा हुआ है, तो डी के तुरंत दाएं हमारा बैठा हुआ है एफ भाई साहब। कौन बैठा हुआ है, एफ हो जाएगा हमारा आंसर, ठीक है। डी के तुरंत दाएं कौन बैठा हुआ है, एफ बैठा हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, J P Q R S T U V चार विवाहित जोड़े हैं जो केंद्र की ओर मुख करके बैठे हुए हैं, ठीक है। पुरुषों के व्यवसाय लेक्चरर, वकील, डॉक्टर और वैज्ञानिक है। पुरुषों में सिर्फ आर वकील और भी वैज्ञानिक एक साथ बैठे हैं। प्रत्येक पुरुष अपनी पत्नी के बगल में बैठा है, ठीक है, दूल्हा दुल्हन वाला कहानी है। लेक्चरर की पत्नी यू भी के जैसे ऐसे बैठी हुई है। चलिए कहीं से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो बना लेना चाहिए बड़ा सा एक सर्कल। चलिए हम थोड़ा सा इधर दाएं घुस जाते हैं, किधर चले, यहाँ रहते हैं नीचे, ज़्यादा सही है। चलिए स्टार्ट करते हैं। कितने लोग हैं, दो चार छः आठ, चार विवाहित जोड़े हैं तो जाहिर सी बात है कि आठ लोग होगा। चलिए एक दो तीन चार, यहाँ पाँच, यहाँ छः और यहाँ सात, यहाँ पे आठ, आठ लोग बैठा दिए, ठीक है। अब आठों लोग का जरा सा कहानी देख लेते हैं। हम ऊपर ही आ जाते हैं, अजीब लग रहे हैं। अरे भाई साहब ऐसे काहे हो गए।
ये क्या हो गया, एक सेकेंड, चलिए ने बोल रहा है कि हमको नीचे ही रहना है, चलिए नीचे ही रहने देते हैं अपने आप को, भड़क गया था। चलिए देखते हैं क्या क्या है। देखिए किस लाइन से शुरुआत करना है, सबसे पहले तो हमें ये समझना है किस लाइन से शुरुआत करना है। तो देखिए प्रत्येक पुरुष अपनी पत्नी के बगल में बैठा हुआ है, इस लाइन से तो कोई मतलब ही नहीं बनता है शुरुआत करने का। लेक्चरर की पत्नी यू जो है वो भी के दाएँ दूसरे स्थान में बैठी है। एक नंबर डेटा है, इसी को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। भी के दाएँ, तो भी को यहाँ रख लेते हैं, भी को यहाँ पे कर लेते हैं। अब भी के दाएँ तो एक दो, यहाँ पे कौन हो जाएगा, लेक्चरर की पत्नी। यहाँ पे कौन है, लेक्चरर की पत्नी, तो जो भी होगी यहाँ पे माइनस होगी, ठीक है। भी जो है क्या है, ऊपर में ही दिया हुआ है कि वैज्ञानिक है, भी कौन है, वैज्ञानिक है, ठीक है। और यहाँ पर कौन है, लेक्चरर की पत्नी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद क्या है, टी का स्थान यू और भी के बीच में है, ये अभी नहीं पता है, आगे बढ़ जाते हैं। पुरुषों में सिर्फ आर वकील और भी वैज्ञानिक एक साथ बैठे हैं, ठीक है। ऊपर से स्टार्ट कर रहे हैं अब। पुरुषों में आर और भी जो है एक साथ बैठे हुए हैं, ठीक है। एक बात बताइए, आर या तो इधर होगा या तो इधर होगा, इसी दो जगह में से हो सकता है, क्योंकि आर और भी जो है पुरुष एक साथ बैठा हुआ है, दोनों पुरुष है, दोनों एक साथ बैठा हुआ है। अगर आर यहाँ हो जाएगा इस जगह पर, ठीक है, आर कहाँ हो जाएगा, अगर यहाँ पर हो जाता है तो आर के साथ जो है, ठीक है, आर के साथ यहाँ हो सकता है या नहीं हो सकता है, इसको चेक करना होगा। तो यहाँ पर हो सकता है और यहाँ भी हो सकता है, इन दोनों ही जगह पर आर जो है अभी हो सकता है। अगर यहाँ पर आर होता है, ठीक है, तो इसकी वाइफ जो होगी वो इस तरफ होगी, ठीक है, इसकी वाइफ कहाँ होगी, इस तरफ होगी, क्योंकि इधर तो पुरुष बैठा हुआ है। और अगर ये वाला आर हो जाता है, ठीक है, अगर ये वाला आर हो जाता है तो इसकी वाइफ जो होगी किधर होगी, इसकी वाइफ इस तरफ होगी। लेकिन ये संभव नहीं है। क्यों नहीं है संभव? क्योंकि ये पहले ही बोल दिया गया है, ये जो है ये लेक्चरर की पत्नी है। ये क्या है, लेक्चरर की पत्नी है। कौन है नहीं पता है, लेकिन इतना पता है कि लेक्चरर की पत्नी है। तो इसका मतलब पक्का है कि आर यहाँ पर नहीं हो सकता, आर को इसी तरफ होना होगा, ठीक है। तो आर यहाँ पर नहीं हो सकता है, तो आर को हम लोग यहाँ से उठा लेते हैं, बढ़ते हैं अब इस तरफ। तो आर यहाँ पर कंफर्म हो गया कि आर तो इधर ही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट लाइन क्या है, प्रत्येक पुरुष अपनी पत्नी के साथ बैठा है, ठीक है, वो तो जाहिर सी बात है। लेक्चरर की पत्नी यू भी के दाएं, ये डेटा उठा चुके हैं। टी का स्थान, टी का स्थान जो है यू और भी के बीच में है। अब देखिए यू और भी के बीच में, तो यू कहाँ हो सकता है? यू यहाँ हो सकता है क्या? यहाँ पर यू नहीं हो सकता। अगर यहाँ यू हो जाएगा तो यू और भी के बीच में कौन है? टी है। हम लोग यहाँ पर टी नहीं बैठा सकते, यहाँ पर टी के जगह पर पहले से ही आर ऑलरेडी विराजमान हो चुके हैं। तो इसका मतलब है कि यू यहाँ पर ना होकर के यू कहाँ होगा? इस तरफ होगा। तो ये हो जाएगा हमारा यू और टी हो जाएंगे तब हमारे बीच में। तो यू जो है महिला है कि पुरुष है? तो जाहिर सी बात है ये लेक्चरर की पत्नी है, महिला है, माइनस कर दिए। और टी जो है क्या होगा? ये भी महिला होगी। टी जो है महिला होगी, क्योंकि भी की वाइफ सिर्फ इसी तरफ हो सकती है, वैज्ञानिक की वाइफ सिर्फ इसी तरफ हो सकती है, इधर तो पुरुष है। और क्वेश्चन में पहले ही कहा गया है कि प्रत्येक पुरुष जो है अपनी वाइफ के साथ बैठा हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद क्या है? टी का स्थान यू और भी के बीच में है, ये हो गया। पी डॉक्टर की पत्नी है, पी जो है डॉक्टर की पत्नी है। अब देखिए पी डॉक्टर की पत्नी है, एक बात बताइए अब देखिए ये जो लेक्चरर की पत्नी है तो जाहिर सी बात है कि अब लेक्चरर जो होगा यहाँ वाला होगा, ये लेक्चरर होगा, ये जो भी होगा ये लेक्चरर होगा, क्योंकि इसकी पत्नी इधर है, वैज्ञानिक की पत्नी यहाँ है, ठीक है। इसके बाद क्या बोला था? पी डॉक्टर की पत्नी है, तो पी डॉक्टर की पत्नी, आर की वाइफ जो होगी वो यहाँ पर होगी, कोई भी होगी लेकिन यहाँ पर होगी, ये माइनस होगी, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर फिर प्लस होगा, ठीक है, क्योंकि ये जो है लेक्चरर ये पुरुष है और पुरुष पुरुष साथ में नहीं होंगे, क्योंकि क्वेश्चन में पहले ही बोला गया है कि सिर्फ दो ही पुरुष आर और भी है जो एक साथ बैठे हुए हैं, बाकी कोई पुरुष एक साथ नहीं बैठे हुए हैं। तो यहाँ पर पुरुष नहीं होगा तो यहाँ पर पुरुष होगा, तो यहाँ पर डॉक्टर होगा, ये कंफर्म हो गया क्योंकि डॉक्टर और कहीं हो नहीं सकता है, तो यहाँ भी माइनस होगा, अर्थात महिला होगी, ठीक है। माइनस से हम लोग महिला को दर्शाते हैं, प्लस से हम लोग पुरुष को दर्शाते हैं। तो पी डॉक्टर की पत्नी है। अब जो डॉक्टर की पत्नी है तो जाहिर सी बात है कि डॉक्टर की पत्नी यहाँ होगी, यहाँ पे पी हो जाएगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और क्या क्या हो सकता है। एस और क्यू पुरुष है। अब देखिए एस और क्यू जो है पुरुष है, ठीक है, एस और क्यू जो है पुरुष है, तो एस और क्यू कहाँ कहाँ हो सकता है वो देखते हैं। और पहले ही एक लाइन यहाँ पे और छूटा हुआ है, क्यू डॉक्टर नहीं है। अगर क्यू डॉक्टर नहीं है तो बस एक ही प्रोफेशन बचा जो है लेक्चरर, ठीक है। तो पक्का पक्की है कि क्यू जो है लेक्चरर होगा। और एस और क्यू क्योंकि पुरुष है तो एस अगर लेक्चरर नहीं हुआ तो एस पक्का पक्की डॉक्टर होगा, क्योंकि बाकी सब तो महिला बची हुई है, ठीक है। एक कौन सा बच गया उसको यहाँ पर बना दीजिए आर की वाइफ। देखिए आर नाम मेरा भी आर नाम आर से ही नाम है, आर नाम के लोग को वाइफ वैसे ही बहुत लेट से मिलती है, देख लीजिए यहाँ भी लेट मिली है, तो जे हो जाएगा यहाँ पे।
यहाँ पे क्या हो जाएगा, जे बचा हुआ है, जे जैस्मिन, जे से जैस्मिन, कोई विदेशी महिला शादी होगा लगता है। <laughs> चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जे यहाँ पे हो जाएगा, तो इस तरह से हम लोग का डेटा यहाँ पे पूरा हो गया, ठीक है। आर की वाइफ जे हो गई, एस की वाइफ पी हो गई, क्यू की वाइफ यू हो गई, भी की वाइफ टी हो गई। तो एक एक करके डेटा को धीरे धीरे करके समझना होगा। जब आप बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कर लेंगे धीरे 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 करके, तो ही आपसे ये जल्दी बनेगा, अन्यथा ये जल्दी नहीं बनेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन क्या क्या इससे पूछा गया है वो देखते हैं। चलिए क्वेश्चन क्या क्या है, इनमें से डॉक्टर कौन है। देखिए डॉक्टर कौन है, ऐसे तो हमको याद ही हो जाता है जब भी हम डेटा बनाते हैं, एस था, ठीक है। ये यहाँ पे देख लीजिए डॉक्टर एस भाई साहब हैं, ठीक है। डॉक्टर कौन है, एस है, तो आंसर हो जाएगा हमारा ए नंबर, डॉक्टर एस। वकील की पत्नी कौन है, आइए वकील साहब की पत्नी देखते हैं कौन है। वकील साहब कहाँ है, वकील साहब, वकील साहब यहाँ है, आर वकील था, पहले से ही दिया हुआ था क्वेश्चन में, ठीक है, ये लिखना ही भूल गए थे। चलिए आर वकील है, वकील साहब की पत्नी कौन है, वकील साहब, अच्छा मेरी ही पत्नी के बारे में पूछ रहा था, जे है, ठीक है, कौन है, जे है। चलिए आगे बढ़ते हैं। वैज्ञानिक के तुरंत दाएँ, वैज्ञानिक के तुरंत बाएँ कौन है, वैज्ञानिक के तुरंत बाएँ कौन है। चलिए वैज्ञानिक के तुरंत बाएँ देख लेते हैं कौन है। वैज्ञानिक के तुरंत बाएँ आर है, लेकिन वहाँ पे आर नहीं बोल पूछ रहा है, वहाँ पे पूछ रहा है किसका पति है, तो आर किसका पति है, जे का पति। ऑप्शन में जो है ना वो पति करके दिया हुआ है। कहाँ चले गए, अच्छा इधर बढ़ गए। देखिए वैज्ञानिक के तुरंत बाएँ कौन बैठा हुआ है, आर बैठा हुआ है, और आर किसका पति है, जे का पति है। मेरी पत्नी जे, उसका मैं पति हूँ, ठीक है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे जे, ठीक है। आज जो भी क्वेश्चन है ये इजी क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन बराबर आपको एसएससी वगैरह के एग्जाम में दिखेंगे, जिसमें आपको दो फिगर नहीं बनाना पड़ता है, अर्थात पॉसिबिलिटीज़ आपको कम देखने को मिलती है, दिमाग आपका कम खर्च होता है। नेक्स्ट क्लास में जो क्वेश्चन करेंगे हम लोग उसमें नेक्स्ट लेवल के क्वेश्चन होंगे, ठीक है। और यदि आप बैंक की तैयारी नहीं करते हैं तो नेक्स्ट क्लास आपके लिए कोई फ़ायदेमंद रहेगा भी नहीं। यदि आप चाहते हैं कि आपके स्किल थोड़ी इन्हांस हो जाए तो फिर ज़रूर पढ़िए। चलिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।